सब्सक्राइब करें टेक्निकल हेलप रास्टा चैनल को बेल आइकन को दबाए हमाई नए वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमसकर दूस्तों मेरा नाभी है क्रिष्ण और दूस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले के अंध्रafa प्रुदेस के जमीन का मैप कैसे देख सकते हैं दूस्तों अगर आप के पास वी कोई जमीन है और आप उसका map record चेक करना चाहते हैं जिसे खसरा नंबर भी बोलते हैं अगर वो आप सारी details चेक करना चाहते हैं कि यह किसके नाम पे हैं कितना है यह सब details अगर आप चेक करना चाहते हैं ओनलाइन तो आज की वीडियो में हम यहीं जानेंगे कि उसे ओनलाइन आप कैसे घर बैठे चेक कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आप यह चेक करना चाहते हैं तो आप यह वीडियो लाश्ट तक का देखते रहे हैं तो दोस्तों map record जो है चेक करने के लिए आपको सबसे पहले कोई browser open कर लेना है यहाँ पर मैं Chrome browser अपना open कर चुका हूँ यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें आपको type करना है mebhoomay ap तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने यह type किया तो हमारे सामने कुछ इस प्रकार से आ गया है तो यहाँ पर अब आप देख सकते हैं आपको यह पहले link पर आपको click कर देना है इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने नया page open होगा आप URL भी देख सकते हैं चाहे तो URL direct आप type कर सकते हैं तो यहाँ पर चलिए मैं इस पर click कर लेता हूँ इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे दोस्तो आपके सामने एक नया page open होगा यहाँ पर देख सकते हैं जो की tailinku हासा में तो यहाँ पर चलिए यहाँ पर आप देख सकते हैं language लिखा यहाँ से आप language भी change कर सकते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं मैं इस पर क्लिक करके English कर लेता हूँ तो यहाँ पर जैसे मैंने English किया तो यहाँ पर देख सकते हैं सब English में हो चुका है तो यह देख सकते हैं पूरी तरह English अभी नहीं हुआ है तो यहाँ पर मैं Chrome browser यूज कर रहा हूँ इसके लिए मैं यहाँ पर देख सकते हैं translate का option है इस पर मैं click करके translate कर लेता हूँ यहाँ पर देख सकते हैं जैसे मैंने translate पर click किया तो यह automatic सब कुछ translate हो चुका है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आसानी से जो भी आपको check करना हो उस प्रकार से आपका जोड़ भी district हो उसी साब से आप चेक कर सकते हैं survey number, account number, आधार number, name of guardian तो जिसी साब से आपको check करना है उसी साब से आप check कर सकते हैं तो यहाँ पर चलिए हम check करके आपको दिखा देते हैं कैसे check करना है दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं मैं district select कर लिया फिर उसके बाद कोई भी एक village name select कर लिजिए और फिर उसके बाद survey select कर लिजिए सभी जो भी आपका zone वगेरा है सभी select कर लिजिए जो भी आपका हो फिर उसके बाद यहाँ पर आप capture type कर लिजिए तो आप जैसे ही capture type कर लेंगे उसके बाद आपको click पर click कर देना है तो यहाँ पर चलिए हम click पर click कर देते हैं यहाँ पर मैं example में आपको दिखा रहा हूँ आपका जो है वो सही सही आप यहाँ पर type करके जो है enter करके आप यहाँ पर अपना देख सकते हैं तो यहाँ पर यह pop-up आ चुका है उपर यहाँ पर देख सकते हैं लगा हुआ है प्लीज है पौब विंडोस इन यो ब्राजर हम देख सकते हैं यह पर यहां पर आप देख सकते हैं में भूमी यह करके जो है एक लिंक है इस पर आपको क्लिक करदेना है इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने यह सभी डीटेल से यहाँ पर आ गया है यहाँ पर मैं translate कर देता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे मैं translate किया है यहाँ पर सभी records आपके सामने आ चुका है यहाँ पर आप आसानी से record देख सकते हैं और इसे print भी कर सकते हैं तो दोस्तो इस प्रकार से आप चेक कर सकते हैं और print out इसका निकाल सकते हैं तो दोस्तो हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो दोस्तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना और कोई प्राब्लम हो तो आप हमें कॉमेंट बॉक्स में बता सकते हैं और अगर आपने भी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसे सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर दे जिससे मैं कोई भी वीडियो अप्लोट करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे दोस्तो आज के लिए वस इतना है फिर मिलेंगे एगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार